matar paneer तो हम सभी बना लेते हैं घर पे, पर प्रॉब्लम कब आती है? जब आपकी सब्ज़ी को रेस्टोरेंट या ढाबे के साथ कंपेयर किया जाता है। जब आप मेरी तरह से ये सब्ज़ी बनाएंगे ना तो रेस्टोरेंट ढाबे के टेस्ट को तो सभी भूल जाएंगे, सिर्फ इसे याद रखेंगे। वीडियो को अंत तक देखिए, रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। मटर पनीर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच के जितना ऑयल गरम कर दिया है। इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, दो तेज पत्ता और कुछ सेकंड्स के लिए इसे भून लेंगे। इतनी देर में जो जीरा है ना वो भी चटक गया है। अब इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आप बाज़ार का अदरक लहसुन का पेस्ट यूज़ कर रहे हैं ना तो कढ़ाई को ढक ज़रूर दीजिएगा, वरना बहुत छींटें उड़ेंगी। और घर का यूज़ कर रहे हैं तो उसकी ज़रा भी ज़रूरत नहीं है। अदरक लहसुन को भून लिया है कुछ देर के लिए और इसमें डालेंगे प्याज बारीक कटा हुआ और हरी मिर्च। मीडियम फ्लेम पर हम इसे भून लेंगे जब तक कि हमारा जो प्याज है ना वो हल्का सा ब्राउन नहीं हो जाता, बिल्कुल इस तरीके से। नॉर्मली जब हम दूसरी सब्जियां बनाते हैं ना तो पहले टमाटर डालते हैं, उसे भूनते हैं मसाले के साथ और फिर मटर या पनीर डालते हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे पहले हम टमाटर नहीं ऐड करेंगे, उसकी जगह मैंने डाल दिया है मटर एक कप। तेल में मटर को कुछ देर भून लीजिए लगभग एक मिनट के लिए और फिर इसमें दो टमाटर डाल दीजिए चॉप किया हुआ। आप चाहे तो इसकी जगह टमाटो प्यूरी भी डाल सकते हैं। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब बारी आती है कुछ बेसिक से मसालों की, जैसे कि हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर। अब इन मसालों को हम कुछ देर के लिए भून लेंगे जब तक कि हमारा जो टमाटर है वो सॉफ्ट नहीं हो जाता। तो इसके लिए मैं कढ़ाई को ढक दूंगी और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे पका लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। यहाँ पे तीन से चार मिनट हो चुका है और हमारा जो टमाटर है ना वो भी सॉफ्ट हो गए हैं। देखिए इसमें से ऑयल भी रिलीज़ होने लग गया है। अब बारी आती है इसमें पानी ऐड करने की, लेकिन इसमें ध्यान दीजिएगा आप इसमें गर्म पानी डालिएगा, ठंडा पानी नहीं। ठंडा पानी डालेंगे तो टेस्ट में थोड़ा सा फ़र्क आ सकता है, इसलिए गर्म पानी यूज़ कीजिए। फिर डालिए नमक स्वाद अनुसार। अब फिर से इसे ढककर दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लीजिए। देखिए ऑयल किस तरीके से रिलीज़ हो गया है। अब यहाँ पे एक टीस्पून जितना कसूरी मेथी लिया है, हाथों से क्रश करके इसमें डाल दीजिए। साथ में डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया, आधा चम्मच के जितना गरम मसाला पाउडर। 200 ग्राम पनीर को क्यूब्स में कट करके ऐड कर लिया है। अब बस ढककर इसे दो मिनट पका लीजिए और हमारा टेस्टी सा मटर पनीर बनकर रेडी है। आप चाहे तो इसे रोटी, फुल्का, राइस, चपाती किसी के साथ भी सर्व कीजिए, बहुत बढ़िया लगता है। और ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में बताना भूलिएगा नहीं कि रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching, bye.